नमस्कार। टीचर्स डे शिक्षक दिवस की आप सब लोगों को हार्दिक शुभकामनाएँ। दुनिया में जितने भी टीचर्स हैं जो बच्चों को कुछ ना कुछ सिखाते हैं, उन सबको मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएँ। और टीचर्स डे के दिन आज मैं टीचर्स को भी बताना चाहूँगा कुछ ना कुछ और बच्चों के लिए भी कहना चाहूँगा। बात आती है सबसे पहले टीचर्स की कि पिछले कुछ समय से टीचर्स जो पहले की तरह थे वैसे टीचर्स आज नहीं रह गए। टीचर्स में भी काफ़ी बदलाव आ गया है। आज के टीचर्स स्वार्थी हो गए हैं। आज के टीचर्स ट्यूशन, कोचिंग और अन्य कामों में पड़ जाते हैं। सरकारी टीचर्स भी आज पढ़ाना नहीं चाहते हैं, लेकिन उसके उलट कुछ ऐसे टीचर्स भी गांव देहात में, शहरों में मिल जाएंगे जो कि निःशुल्क रूप से पढ़ा रहे हैं और एक समाज को एक नई दिशा दे रहे हैं। जैसे कि आपने सुपर थर्टी का नाम सुना होगा और बिहार में भी कई टीचर्स ऐसे निकले जिन्होंने पूरे देश भर में नाम कमाया है और एक अलग ही पहचान बनाई है। खान सर का नाम तो आपने सुना ही होगा। तो आज का जो टीचर्स है वो पहले की तरह नहीं रहा, लेकिन कुछ टीचर्स ऐसे भी हैं जिन्होंने पहले के टीचर्स से भी काफ़ी बड़ी पहचान इस देश में बनाई है और टीचर्स के पेशे को बहुत ऊपर तक ले गए हैं। एक टीचर्स वही है जो क्लास में जब जाए तो अपने बच्चों को इतना अच्छा पढ़ाए कि उसे अनंत काल तक बच्चे को वो बात याद रहे, नॉलेज रहे। इतना अच्छा वो घर से पढ़ के आए कि जब वो क्लास में जाए तो सारे बच्चे खुश हों उसको देखकर, उसको देखकर कोई बच्चा दुखी ना हो, कोई बच्चा अफसोस ना करे, कोई बच्चा ये नहीं कहे अरे ये सर आ गए फिर से बोर करने, ये मैडम आ गए फिर से बोर करने। तो टीचर्स को बहुत ही ज़्यादा शालीन और जो टीचर्स के जो करेक्टर हैं, बोलने का ढंग, बात करने का ढंग, किसी की हेल्प करने का ढंग, या बहुत सारी क्वालिटीज़ टीचर्स को अपने अंदर पैदा करनी होती हैं, तब जाकर वो एक अच्छा और महान टीचर्स बनता है। आज टीचर्स डे के दिन सभी टीचरों को भी ये सोचना चाहिए कि टीचर्स किस तरफ जा रहे हैं। जो अच्छा पढ़ा रहे हैं मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जो टीचर्स टाइम पास के लिए स्कूलों में पढ़ाते हैं वो टीचर्स बच्चों का भविष्य बर्बाद कर रहे हैं। टीचर्स को बहुत ही ज़्यादा हार्ड वर्कर होना चाहिए। अपने जीवन में अगर उसने खूब हार्ड वर्क किया है तो ही वह बच्चों से भी हार्ड वर्क करा सकता है। एक टीचर का लेखन शैली बहुत अच्छी होनी चाहिए। अगर टीचर का लेख बहुत अच्छा है तो वही बच्चे की राइटिंग को सुधार सकता है। जिस टीचर ने अपनी राइटिंग खुद नहीं सुधारी वो बच्चों की राइटिंग कैसे सुधारेगा।
जिस टीचर ने खुद ही वो नशेबाजी करता है, दूसरे बच्चों को वो नशेबाजी करने से कैसे रोकेगा? जो टीचर खुद ही मांस, मच्छी, दारू और अन्य ऐब उसके अंदर है तो वो बच्चों को कैसे कहेगा कि बेटा ये काम मत करो। लेकिन दोस्तों, टीचर्स डे के दिन बच्चों को भी शालीन होना चाहिए। पहले के ज़माने में जैसे चेले होते थे वैसे चेले आज नहीं पाए जाते। पुराने ज़माने में कर्ण जैसे चेले होते थे जो परशुराम जी का पैर दबाते दबाते उनके एक बिच्छू काट लेता है, लेकिन वो बिच्छू का डंक सहन करते रहते क्योंकि कहीं हमारे गुरु की नींद न टूट जाए।
और बहुत सारे ऐसे एकलव्य जैसे चेले भी जिनको गुरु ने मना कर दिया, फिर भी वो आगे बढ़े।
उन्होंने सच्चे दिल से गुरु मान लिया और निरंतर प्रयास करते करते अपने आप में एक विशेष प्रकार की धनुर्विद्या को सीख गए थे। कृष्ण जैसे
उन्होंने मात्र चौंसठ दिन में सोलह कलाएँ और चौंसठ विद्याओं को गुरु संदीपन के आश्रम में सीख लिया था।
तो जो चेला होता है वो गुरु से काफ़ी कुछ ले सकता है, लेकिन उस चेले को गुरु के प्रति श्रद्धावान होना चाहिए, गुरु की इज्जत करने वाली होनी चाहिए। आज के चेले गुरुओं को प्रणाम करना नहीं चाहते, नमस्कार करना नहीं चाहते, उनके पैर नहीं छूना चाहते। सिर्फ बच्चे क्लास में शोर मचाते हैं, जब टीचर्स आते हैं तो टीचर्स उन्हें शांत कराते हैं। बच्चों को चाहिए कि टीचर्स के आते ही वो बिल्कुल शालीन होकर, शांत होकर बैठें और अपने टीचर्स की बात को सुनें कि टीचर्स क्या पढ़ाना चाहते हैं। और जब टीचर्स कुछ भी बोलते हैं उस बात को ध्यान से समझें, कॉपी में नोट करें और आत्मसात करें। पुराने ज़माने में जब टीचर्स बच्चों को पढ़ाया करते थे तो बच्चे इतने ध्यान से उन्हें सुनते थे, मगन हो जाते थे, खो जाते थे, इमेजिनेशन करने लग जाते थे। ऐसे ही आज भी चाहिए। हालाँकि आज शिक्षा का स्तर काफ़ी अच्छा हुआ है। पहले की तुलना में इंफ्रास्ट्रक्चर्स की बात करें या टेक्नोलॉजी की बात करें तो इस मामले में शिक्षा ने बहुत बदलाव किए हैं, लेकिन उसी तरह से बच्चों के अंदर भी तेज़ी से बदलाव आए हैं। आज का जो बच्चा है वह मोबाइल में ज़्यादा विश्वास करता है। आज का बच्चा मोबाइल में गेम खेलना पसंद कर रहा है। ऐसे बच्चों को हमें रोकना होगा। टीचर्स का दायित्व है कि बच्चों को मोबाइल की लत से दूर रख भगाने का प्रयास करें। टीचर्स का दायित्व है कि जिस क्लास के वो टीचर हैं उस कम से कम उस क्लास को इतने अच्छे ढंग से मैनेज किया जाए, उसको इतने अच्छे ढंग से अच्छी अच्छी बातें बताई जाएँ, रोज़ उसको मोटिवेट किया जाए, हर दिन उन बातों को रिपीट किया जाए जो उसके जीवन में बदलाव लाने वाली है। ऐसे ही अगर लगातार टीचर्स प्रयास करेंगे तो निश्चित रूप से क्लास के बच्चों का भविष्य सुधर जाएगा। एक क्लास का टीचर अपने क्लास को अगर सुधार ले तो पूरे स्कूल का ही एक माहौल पूरी तरह से बदल जाएगा। मैं समझता हूँ कि टीचर्स इस कार्य को करेंगे और उनका साथ पूरी तरह से बच्चे देंगे। टीचर डे के दिन जो हम मनाते हैं डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जो कि पहले उपराष्ट्रपति थे और दूसरे राष्ट्रपति रहे, भारत रत्न का पुरस्कार उनको मिला और उन्होंने अपने पूरे जीवन काल में एक शिक्षाविद के रूप में हो, राजनेता के रूप में हो या एक समाज सेवी के रूप में हो, देश को बहुत कुछ दिया है। और यही कारण है कि आज पाँच सितंबर को हम उनका जन्मदिन टीचर्स डे के रूप में याद करते हैं। हमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की जीवनी को पढ़ना चाहिए, कैसे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कितने कितने विद्यालयों की उन्होंने स्थापना कर दी। आज का टीचर एक स्कूल में ही पढ़ाते पढ़ाते उसकी पूरी जीवन चली जाती है, लेकिन वहीं एस राधाकृष्णन ने अपने जीवन काल में कई कॉलेजेस, कई विद्यालयों को खोला। तो शिक्षक कोई आसान बात नहीं है, शिक्षक बनना कोई आसान बात नहीं है, टीचिंग करना कोई आसान बात नहीं है, हर किसी के बस की टीचिंग नहीं है, हर किसी को टीचर बनना भी नहीं चाहिए और हर कोई टीचर बन भी नहीं सकता। लेकिन जो टीचर बन जाते हैं उनको बहुत तेज़ी से बदलना होगा और अपने अंदर एडवांस टेक्नोलॉजी के सहारे बदलाव करने होंगे, जिससे कि वो बच्चों पे अमिट छाप छोड़ सके। और यही हर एक टीचर का कर्तव्य होना चाहिए कि जब वो क्लास में जाएं तो बच्चे उनसे इम्प्रेस हो, उनके नॉलेज से, उनके पढ़ाने के ढंग से, किस तरह से वो पढ़ाते हैं, अपनी कलाओं को जो कि उनके पास हो सकती हैं उन्हें वो अपने अंदर से निकाल सकते हैं। कई प्रकार की कलाएं टीचर्स बच्चों को बता सकते हैं। सिर्फ किताबी ज्ञान तक ही सीमित नहीं, किताबों से बाहर जाकर, किताबों से बाहर जाकर अनंत की तरफ बच्चे को ले जाना होता है, वही टीचर का कर्तव्य होता है। और बच्चों को भी चाहिए कि शालीन होकर, शांत होकर टीचर की बात को समझें और जहाँ पर जो भी टॉपिक समझ में नहीं आता है उस टॉपिक को टीचर से पूछें, क्योंकि सही बच्चा वही है, अच्छा बच्चा वही है जो टॉपिक को टीचर से डिस्कस करता है, टॉपिक को टीचर से पूछता है। सिर्फ ये नहीं कि टीचर ने तुमने जो पढ़ा दिया बस तुम उतना ही तक सीमित रह गए, नहीं, आपको टीचर से आगे चलने का प्रयास करना चाहिए। टीचर्स की गलतियां पकड़ो और टीचर्स को बताओ, और अगर गलती टीचर नहीं करते हैं तो टीचर से क्वेश्चंस पूछो, जो तुम्हें नहीं आता डाउट्स अपने क्लियर करो, क्योंकि जब तक आप डाउट्स क्लियर नहीं करेंगे तब तक आपको वो टॉपिक समझ में नहीं आएगा, और डाउट्स क्लियर होने के बाद ही आप उस टॉपिक को समझ जाएंगे और चैप्टर को आसानी से लर्न, मेमोराइज कर सकेंगे। तो प्यारे बच्चों, मैंने ये जो वीडियो आज बनाया है, प्यारे टीचर्स, आज ये वीडियो मैंने टीचर्स वर्सेस बच्चों के बीच के लिए बनाया है। मैं चाहूँगा कि टीचर डे के दिन टीचर्स अपने आप में आज से एक विशेष प्रकार का परिवर्तन करें, जिससे कि बच्चों पर एक अमिट छाप छोड़ी जा सके। बड़े-बड़े गुरुओं को याद करें और उन गुरुओं के आधार पर ही अपने जीवन चरित्र का निर्माण करें। ऐसी मैं आपसे उम्मीद करता हूँ, आकांक्षा करता हूँ।
वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा उन टीचर्स को और बच्चों को शेयर ज़रूर करें जिससे कि उनको इस वीडियो को देखकर कुछ नॉलेज प्राप्त हो सके। और मैंने अपने पिछले 20 सालों में काफ़ी अनुभव किया है टीचिंग के क्षेत्र में, इसलिए मैंने इस वीडियो के तहत काफ़ी सारी बातें आपको बताई हैं। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।